दिखे हमने ग्रीन यालो और रेट तीन कलर का उंड ले लिया और यहां पर हमने 1.75 का क्रोश्य ले ले लिए चलिए स्टार्ट करेंगे अब हम यहां पर यालो कलर से हम अपनी 32 चेंज जो हमारी लेंज है 32 चेंज से कंप्लीट करने हैं एक दो तीन चार पांट छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा इस तरह हम अपनी 32 चेंज बनाएंगे है कि यह हमने 32 चेंज बनागी है दो चेंज हमने एक्स्ट बनाई और यहां पर हम एक और दो दो चेंज छोड़के तीसरी वाली चेंज में हम यहां पर डबल क्रोश्य बनाएंगे दीखें तीन का दो किया दो का एक किया है पर नेक्स्ट में डालेंगे चेन में तुछ फिर यहां तीन का दो कर एक फिर नेक्स्ट में डालेंगे एक एक छेन में हमको एक डबल क्रोशिय बनाना यह तरह से चलि यह पूरा कम्प्लीट कर लेते हैं यह दिखें लास्ट में है लास्ट में हम यहां पर एक दबल क्रोश्य बना लेंगे अब हम यहां पर दावा काट देगे क्योंकि यह हमारी पट्टी तेयार होगे इसी तरह 32 फंदे डालके इसी तरह 32 चेन डालेंगे और हम इसी तरह यह पट्टी भी बना लेंगे यह भी सेम इसी तरह हम लालकी बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे 32 फंदे बनागे हम डबल क्रोश्य की एक लाई और बना लेंगे इसलिए हम चार नमर के कानाजी की बना रहे हैं इसलिए मैंने 32 चेन डालके दो यलो की और एक रैडी की तेन पट्टी हमने यहां पर बना लेंगे अब हम इसको इस तरह जॉइंट करेंगे यहां पर हम दोनों साइड में सीधी पट्टी इस तरह पकड़ेंगे इस तरह यह इस तरह यह वाली अब कोई पट्टी ले लेडी जी दिखिए दोनों साइड हमारी सिधी है तो अब हम क्या करेंगी यहां से धागा अंदर करके यहां से आमने जो टीन चेन डाली थी स्टार्टिंग में उसमें और यह वाली चेन में हम इस तरह ग्रीन धागे से सिंगल क्रोश्य बनाएंगे इस सारे धागे हम अंदर की साइड में कर देंगे इसको हम इस तरह अंदर की साइड में कर देते हैं बाद में हम इसको अंदर साइड करेंगे दोननों के हम एक चैन लेंगे सिंगल क्रोश्य बना देगे फिर इसे रेट की लेंगे आगे से यहां से रिखेंगी य Commerce कि लेंगे हैं कि फिरीदे से एक रेड़ की चेन और एक यहां पर यहां पर यहां पर छोड़नी नहीं है बहुत असान है फ्रेंट कोई मुश्कल है नहीं है खली हमको सिंगल क्रोश्या करके जॉइन्ट करना है कि दोनों साइड से सब्सक्राइब एक यह काग़ की एक पीछे की लेके इस तरह हम पूरी पत्ति जो है कि इस तरह हम ज्वाइंट कर लेगे और ना तो एक में डो बार डालना है और नहीं एक में ऐक छोड़नी है ईक चैन में एक आगए से एक रेडसे और एक यप यो sve इस तरह बनाएंगे तो चले बनागी धीर आपको दिखाते हें इस ताम लास्ट कम्पलीट कर लेंगे कर देंगे हैं हम अंदर की साइड में इस तरह कर देंगे कि यहां से इस तरह हमने कि इसको गरीन दागे सिंगल क्रोशे से बना दिया है कि अब हम यह सारे जितने दागे हैं इस तरह अंदर की साइड में कर लेंगे ताकि बाहर की साइड में हमारे दागे दिखें नहीं कि इसी तरह यह साइड से भी सारे दागे जितने हमारे पास बाहर लेटर कर रहे हैं सारे दागे हम कि अंदर की साइड में करेंगे और एक्स्ट्रा वड़े धागे हम इसको काड़ दें अब हम एक यालो लगा दिया एक रैड लगा दिया अब हम वापस से यहां पर यालो कलर का धागा लगाएंगे यहां से हम इस तरह रखेंगे और यहां वापस से हम इसको भी इसी तरह से हम सिंगल प्रोशे से इसको जॉइन करेंगे अब उसी तरह हम एक इधर से चेन और एक उधर से लेके इसको जॉइन करेंगे एक इधर से और एक बैक साइड से इसी तरह हम इसी तरह हम यह अपना पूरा कर लेंगे है अब यहां से हम इसका वान धर करेंगे विशे यह हमारे हाफ वा इसके लिए यहां से अभी इतना एक और दो यहां से हम इसको इस तरह से आज यहां से लेकि यहां से भी हम इस तरह लेंगे और गरियन धागे से हम इसको इसको शिंग इंग से जवान करेंगे इसी तरह एक हम यह साइड से लेंगे और एक हम यह साइड से लेंगे दिखिए जो गिरीन था उसको हम अंदर की साइड कर देंगे कि बहुत आसान है सीधी सीधी पढ़ती है इसमें कुछ खास हमको करना नहींगे इस तरह हम यहां पे एक यहां से लिया और एक बैक साइड से लिया इस तरह हम दोनों पटियां जो है इसी तरह जोएन कर देंगे इसी तरह हम लास तक इसको जोएन कर लेते हैं इस तरह हम ने यहां जोएन कर दी अवह में चेंड बना कि यहां से दागा काट दें इस तरह से यह हमारा जोएन होगा अब हम यह वाला दागा भी अंदर की साइड में अच्छे से कर देंगे कि यहां से अब हमने सेंटर में जोएंट कर लिए अब हम यहां पर भी यहां से हम इस तरह लेंगे और यहां से इस तरह पकड़ेंगे और यहां से लेंगे और इस साइड से लेके हम यहां पर भी थोड़ा सा पंदर से लाई कर देंगे यहां से एक वार इस साइड से लेंगे और इस तरह हम एक एक चैन बनाकर इसको बंद कर देंगे अब जितना यहां से खुला रखना चाहें आप उतना खुला यहां से रखते बाकी का सिलाई करते हैं इस ताब इतना सिल के हमने चैन बनाई और दागा कार इसी तरह हम इस साइड भी सिलाई करेंगे है इसके बत्ते चेन बनाई दो चेन हमने एक्स्रा बनाई як अब इसी तरह दो चेन छोड़के साइड हां यहां पर डबल कौश्य बनाएगा देखें तीन का दो 2 का मैं नेक्स्थ में दो 2 दो का एक इसी तरह ज़िस भी माली पति BIG भी अब आप देखेंगे दोनों, इस तरह हमारी काना जी की देखिए, जैकर देयार होगी, सुन्दर सिंग की जैकर बन गई हूँ, अब हम हीचे बीडिंग कर देंगी, तो बीडिंग के लिए देखिए, यहां से हम धागा इस तरह डालेंगी, अब हम धागा इस तरहान साथ यहां पर हम बहरीक बहरीक इनकी बीडिंग करां। एक, दो, इसको यहां निकालेंगे, एक, दो, यहां पे हम डालेंगे, इसी तरह हम नीचे साइड में पूरी में बीडिंग करें, एक, दो, इस तरह हम पूरे में बीडिंग कर लेते हैं, मैं यहां पे नीचे बीडिंग कर दे, तो यहां पे हम अंदर की साइड में करते हैं, कि इस तरह हमारी जैकट के दिखेंगे तैयार हो कि इस तरह हम इनकी बैल्ट बनाएंगे और इस तरह इसकी चेन बना लेगा एक दो तीन चार पान पान छेन साथ नौन जो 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 कि मैं 25 चेन बनाई और दो चेन छोड़के इसमें हम एक एक डबल क्रोश्य बनाते लिए इस तरह पूरी चेन में हम एक एक डबल क्रोश्य बनाते लिए अब हम इसके अंदर यह वाली डोड़ी डालेंगे ताकि असानुए से हम उनको पहनाते बैल्ट बांगे यह से हम इस तरह पकड़ेंगे बिखिए फेरंड हमने बैल्त बना दी है वाइन हम यहां पर जैकट इनकी तेयार करती है अब हम यहां पर गांट लगा देंगे तांकि हमारी जो गागा है वो बाहा नहीं इस तरह हम यह साईड़ भी लगा देगे, तो दिखें इस तरह यह हमारी जयक। तर्ष तेयार हो गए, यह बैल्ट तर्ष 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 वेल्ट तर्ष लेए, अब हम आपको पहना कि दिखाते हैं, यहां से हम इस तरह यह 1 को पहना दे scientifically, और इसी तरह इस साइड से भी पहना देगे यहां पर हम इनको इस तरह से बेल्ट बाद देगे यह देखेंगे यह हमारे इनके बेल्ट हो गई है और यह इनके यहां पर जैकट कंप्लेट हो तो आशा है आप लोगों को अच्छी लगी होगी आप हमारे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें वेल आइकन रबारें तांके हमारे वीडियो आपको नौटिक्टेशन में म दिखरें और यहां से इनके पैट भी सब पूरे दिखे धागते हैं तो लिए सब्सक्राइब जिरूर करें तो चदिए फिर मिलेंगे अगली वीडियो के साथ अपको जैसे कुछना लादे लादे थैंक्स पर वाच्छों कर दो हुआ है